सभी को सरस्वती पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ हैं। तो यहाँ हम सब पूजा करने आए हुए हैं और यहाँ मूर्ति जी की पूजा तो पहले हो चुकी है तो थोड़ी देर हो गई मुझे तो मैं खुद से पूजा कर लूँगी। और यहाँ आंटी लोग भी पूजा करके जा रही हैं और इन्हें मैं बोली कि मैं भी पूजा कर लेती हूँ क्योंकि काफ़ी देर हो गई थी घर के कामों में और घर में भी पूजा करना होता है तो बच्चे तो पूजा कर चुके तो मैं थोड़ी लेट से आई और आंटी लोग बोली कि ठीक है, आप भी पूजा कर लो। तो आज सरस्वती पूजा है और हर जगह सरस्वती माँ की मूर्ति स्थापित हुई है तो हम पूजा पाठ करके शाम में घूमने भी निकलने के लिए सोच रहे हैं। तो यहाँ देखते हैं कि कितना टाइम लगता है। और पूजा करने के बाद मैं घर आ गई हूँ और बच्चों के लिए नाश्ता बना रही हूँ क्योंकि काफ़ी देर हो गई है और बच्चे सुबह से भूखे हैं। तो जल्दी जल्दी मैं छोले और भटूरे बना रही हूँ। छोले तो मैंने बना लिया है, भटूरा मैं तलने जा रही हूँ क्योंकि गरम गरम ही अच्छे लगते हैं छोले भटूरे। और साथ में मैं पोहा भी बना रही हूँ क्योंकि आज के दिन मीठा भी खाना चाहिए। तो बच्चों को मैं बोल रही हूँ जल्दी जल्दी खा लो क्योंकि उनके पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। पहले मैं बच्चों को खिला लेती हूँ, माँ भी नाश्ता कर लेंगी, उसके बाद मैं भी नाश्ता कर लूँगी क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है। तो बच्चे तो नाश्ता कर चुके और मैं भी अब नाश्ता कर रही हूँ। और नाश्ता करने के बाद सोच रही हूँ थोड़ी देर आराम कर लूँ। और यहाँ पे लल्ला थोड़ी बदमाशी कर रहा था, वो सभी का वीडियो बना रहा था तो मैं सोई हुई थी तो मुझे पता नहीं था। जब मेरी आँख खुली तो मैं देख रही हूँ कि वो वीडियो बना रहा है और राजा पढ़ाई कर रहा है क्योंकि इसका होमवर्क कंप्लीट नहीं हुआ था ट्यूशन का। तो उसे मैंने मना किया लल्ला को कि वीडियो नहीं बनाओ बेटा, सोने दो थोड़ी देर, लेकिन वो थोड़ी शरारती है तो उसे मैं मना की। उसके बाद वो खेलने चला गया और हम बगल में भी जाएंगे प्रसाद लेने क्योंकि वहाँ भी मूर्ति रखा हुआ है। तो पीहू को मैं बोली कि जल्दी से तैयार हो जाओ और हम जाएंगे प्रसाद ले वहाँ। और उसके बाद हम सब साथ में घूमने का प्लान बना रहे हैं, तो देखते हैं जा पाते हैं या नहीं। तो हम सब जा रहे हैं कुहू के पास, कुहू से मिलने। वैसे कुहू भी आई हुई थी तो वो चली गई, अब हम जाएंगे। तो यहाँ से हम निकलते हैं। ये है हमारा मेन दरवाज़ा। मैं आपको ब्लॉग में दिखलाऊंगी कि हमारा रूम कैसा है। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, तरह तरह के रंग बिरंगे फूल हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे। और गुलाब तो बहुत ही अच्छे अच्छे हैं, बहुत ही सुंदर सुंदर कलर के। और आंटी ने यहाँ पे साग सब्जी भी बहुत सारी चीज़ें लगाई हैं, साग सब्जी बहुत चीज़ें हैं। तो पीहू को भी मैं बोल रही हूँ जल्दी से तैयार हो जाओ, उसके बाद हम चलेंगे। तो हम आ चुके हैं कुहू के पास और कुहू यहाँ देखिए कैसे कर रही है, बहुत ही खूबसूरत लग। तो आज हम सब इकट्ठे हुए हैं बहुत दिनों के बाद और अच्छा लग रहा है सभी से मिलकर। और बच्चे भी बहुत खुश हुए, लल्ला और राजा तो आया नहीं दोनों में से कोई।
और गुल्लू भी पता नहीं किधर चला गया है। तो यहाँ भी हम प्रसाद लेने आए हैं, प्रसाद लेकर हम घर जाएँगे और उसके बाद घूमने के लिए कहीं निकलेंगे। तो मैं घर आ चुकी हूँ और थोड़ी देर में बाहर बैठ जाती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा ही थक गई और अब शाम होने ही वाली है तो सोच रही हूँ कि जल्दी जल्दी अब कपड़े भी उठा लूँ क्योंकि सारे कपड़े सूख चुके हैं। तो सभी कपड़ों को मैं उठा कर रखूँगी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट इन मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। फिर मिलते हैं, बाय बाय।